हेलो गाइस, जय हिंद, welcome back to the channel. स्वागत है इस नए वीडियो में। और दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने बात की थी अबाउट maths क्यों इंपॉर्टेंट है, maths क्यों करना चाहिए, एंड चैप्टर्स की बात की थी, चैप्टर्स के प्रैक्टिकल एप्लीकेशन की बात की थी, वेटेज की बात की थी एंड काफी सारे इंपॉर्टेंट चीज पे डिस्कशन की थी। आज एक इंपॉर्टेंट नोट पे चालू करते हैं आज का lecture, जहां पे हम आज पहला चैप्टर स्टार्ट कर देंगे। This is on the first video where we are going to discuss about the most important chapter that I feel, और मैं उसी के साथ स्टार्ट करने वाला हूँ। मैं ऑर्डर में नहीं जाऊंगा, first chapter, second chapter, third chapter ऐसा। मुझे लग रहा है ये चैप्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट है और मैं इसी से स्टार्ट करने वाला हूँ। And this chapter is gonna be the most talked particular chapter of the whole mathematics, that is differentiation. क्यों इंपॉर्टेंट है, क्यों मैं इतना जोर दे रहा हूं, क्यों मुझे लग रहा है कि ये चैप्टर पहले करवाना जरूरी है, वो हम डिस्कस करते हैं। चैप्टर नंबर थ्री जो है आपका Differentiation, सात मार्क के लिए आता है। चैप्टर नंबर फोर जो है आपका एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव्स, ये आता है नौ मार्क के लिए। जब हम नौ मार्क्स और सात मार्क को जोड़ ले तो जो टोटल आता है वो आता है सोलह मार्क्स, जिसका हम बात करें, जैसा हमने पिछले वीडियो में वेटेज के साथ बात की, फोर्टी परसेंट वेटेज, मजाक नहीं है। दो चैप्टर चालीस परसेंट वेटेज कैरी कर रहा है तो कुछ दम है इस चैप्टर। और ये चैप्टर आपको क्लास ट्वेल्थ तो क्लियर करवाएगा ही करवाएगा, उसमें तो बूस्ट देगा ही देगा, डिग्री कॉलेज में फिर आ रहा है तो क्यों ना इसी से शुरुआत करें, क्यों ना इसी को अपना बेस बनाए और क्यों ना इसी को इतना मजबूती से सीखे कि ये डिग्री में फिर से सीखना ही ना पड़े। तो शुरुआत करते हैं आज के इस पर्टिकुलर वीडियो की। और वीडियो को अगर आपको कुछ भी चीजें पसंद आई है और लग रहा है कि थोड़ा भी वैल्यूएबल है, फटाफट से एक लाइक करना बहुत भूलिए और चैनल को सब्सक्राइब बिल्कुल कीजिए, बिकॉज इससे आपको तो वैल्यूएबल कंटेंट मिलेगा ही, हमें एक मोटिवेशन मिलता है कि इन लोगों के लिए वीडियोस रोज बनाने, ये लोग हमारे भरोसे बैठे, ये लोग ने अपना ओथ अब की बार नब्बे पार में बिलीव किया है और इसीलिए अपन सबको ये ज्यादा से ज्यादा लोग तक वीडियो शेयर करना है। मेरी आपकी सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है ये वीडियो ज्यादातर लोग के साथ जाए, जो Mathematics class 12th में पढ़ रहे हैं उन सबके पास ये वीडियो पहुंच जाना चाहिए। Differentiation से शुरुआत करेंगे चैप्टर नंबर थ्री। क्लास इलेवेंथ में हमने ये चैप्टर पढ़ा था। एट दी एंड Differentiation आपको चैप्टर था, कंसेप्ट सीखा था, काफी फॉर्मूलेज भी सीखे थे, मुझे याद है, लेकिन कि आप लोग को ये Formulas नहीं आता होगा। I know काफियों को आता रहेगा, वेरी गुड। अगर आ रहा है तो आप कमेंट सेक्शन में अभी बता दीजिए, I personally like your comment. और अगर नहीं आता है, एक भी फॉर्मूला याद नहीं है, अरे कर लिया था अब याद नहीं है सर, डोंट वरी, शुरुआत से शुरुआत करेंगे, स्टार्ट से सीखेंगे। अब ये चीज जो कंसेप्ट है ये हम करते हैं for marginal demand, marginal cost कोई भी चीज का कैलकुलेट करने में। बिजनेस यूज केस है, Differentiation टाइम पास चैप्टर नहीं है। मैं बोलता हूँ ना, मैं हर चैप्टर को सिखाने से पहले ट्राई करूंगा आपको समझाऊं कि ये काम कहाँ आता है, क्योंकि Mathematics अगर कोई बहुत लोग उड़ाने के लिए बोल रहे, बहुत मीम पेजेस बोल देते कि maths के टीचर को पकड़ के मारने का है, ये तो अब तक मेरे लाइफ में काम ही नहीं आया, maths, maths का यूज ही कहाँ है, अब तक मेरे लाइफ में काम कहाँ आ रहा है। तो for them this particular thing is very important. Differentiation आपको काम आता है marginal demand, marginal cost calculate करने में। मतलब मेरी डिमांड जो है ये क्या परसेंटेज से बढ़ने वाली है, क्या परसेंटेज से घटी है, मेरी कॉस्ट क्या परसेंटेज से बढ़ी है, क्या परसेंटेज से घटी है, ये कौन कैलकुलेट करवा पाएगा, ये Differentiation करेगा। अब बहुत लोग बोलेंगे सर ये तो डायरेक्टली हो सकता है ना, उसके लिए Differentiation क्यों करें। बिजनेस इसमें बहुत सारे अनसर्टेनिटीज होते जो हमें नहीं पता, कभी क्या हो जाए नहीं पता, बहुत वेरिएबल्स लेकर के चलते, बहुत रिस्क लेकर के चलना पड़ता है। और इन्हीं पर्टिकुलर रिस्क के साथ जब हमको कैलकुलेट करना हो हमारा मार्जिनल कॉस्ट, मार्जिनल डिमांड, तो हम Differentiation का सहारा लेते हैं। कई बार आपको एक ऐसा आंकड़ा चाहिए, एक ऐसा कॉस्ट चाहिए, एक ऐसा डिमांड चाहिए जो आपको बताए कि इतना बना ले तो इतना तो बिक ही जाएगा, एक सेफ नंबर। तो वो परसेंटेज ऑफ चेंज मेरे को कैलकुलेट करना है दोनों ही केसेस में, which will be done using Differentiation. इसका प्रैक्टिकल एप्लीकेशन के जो मैं बोल रहा हूँ वो अगर आपको जानना है कि किस तरीके से होगा, इसके नेक्स्ट चैप्टर जो चैप्टर नंबर फोर है एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव्स, इस पर्टिकुलर चैप्टर के अंदर आपको क्वेश्चंस भी वैसे मिलेंगे जो मैं बोल रहा हूँ, तो आपको समझ में आएगा। फिलहाल के लिए वैसे क्वेश्चंस आपको ये चैप्टर में नहीं मिलने वाले, ये चैप्टर में हम सॉल्व करना ज्यादा सीखेंगे और नेक्स्ट चैप्टर जो नाम ही है एप्लीकेशन, उसमें अप्लाई करेंगे सारी चीजें जो ये कॉन्सेप्ट मैं बोल रहा हूँ वो चैप्टर नंबर फोर के अंदर हम अप्लाई करेंगे। अगर आपको याद हो क्लास इलेवेंथ के अंदर आपको दो एक्सरसाइज थी Differentiation के अंदर, जो फर्स्ट एक्सरसाइज थी वो आपका चैप्टर नंबर थ्री का बेस है और जो सेकंड एक्सरसाइज थी वो चैप्टर नंबर फोर का बेस है। ओके, तो आपके दो एक्सरसाइज दो चैप्टर्स में बढ़ चुके हैं। Maths के अंदर Differentiation can be defined as derivative of a function with respect to independent variable. जैसा कि मैंने बात की, कोई इंडिपेंडेंट वेरिएबल को हमको साथ में लेकर के चलना पड़ता है इन बिजनेस, और उस पर्टिकुलर चीज को हमको जब कैलकुलेट करना हो तो वो होता है यूजिंग Differentiation.
कोई टॉपिक जो हमको यहाँ पे बताना है कि क्या-क्या हम करने वाले हैं, तो सबसे पहला जो टॉपिक है वो टॉपिक रहने वाला है about derivatives of composite functions. ये मैं एक्सरसाइज वाइज बोल रहा हूँ कि हम एक्सरसाइज वाइज ये सारे टॉपिक्स कवर करने वाले हैं। जो पहला टॉपिक है वो है derivative of composite function, second जो है वो है derivatives of inverse function, third जो है वो है डेरिवेटिव्स ऑफ लोगैरिथमिक फंक्शन, उसके बाद जो है वो है डेरिवेटिव्स ऑफ इम्प्लिसिट फंक्शन, फिर जो आने वाला है वो है डेरिवेटिव्स ऑफ पैरामेट्रिक फंक्शंस, और आखिरी में आने वाला है डेरिवेटिव्स ऑफ सेकेंड ऑर्डर। छह एक्सरसाइजेस होने वाली है इस पर्टिकुलर चैप्टर में, छह के छह एक्सरसाइजेस इस तरीके से डिवाइड है। पहले हम बात करेंगे कंपोजिट फंक्शन, फिर inverse function, logarithmic function, implicit function, parametric function and second order derivative के बारे में। तो छह के छह एक्सरसाइज इस तरीके से डिवाइडेड है। स्टार्ट करते हैं डेरिवेटिव ऑफ कंपोजिट फंक्शन से, लेकिन उसके पहले इस वीडियो में हम खाली Formulas ही सीखेंगे, कोई सम स्टार्ट नहीं करेंगे, कुछ नहीं करेंगे, खाली Formulas. लाइट रखते हैं चीजों को, बेस से स्टार्ट करते हैं। Formulas and rules of differentiation. सबसे पहला basic formula, derivative of k equals to zero. ये क्या है? K is constant, k is constant. Constant यानी क्या? कोई भी alphabet apart from x and y या कोई भी नंबर, इसको हम कांस्टेंट बोलते हैं। समझो मेरा डेरिवेटिव ऑफ टेन, टेन क्या है? नंबर, नंबर क्या हो गया? कांस्टेंट, जीरो आंसर आएगा। डेरिवेटिव ऑफ ए, ए क्या है? एक्स और वाई के अलावा कुछ है, बराबर, कोई भी और वेरिएबल है तो कोई भी और वेरिएबल को भी हम कांस्टेंट गिनते हैं, ए भी क्या बन जाएगा? जीरो। तो derivative of constant is zero. यहाँ पे मैंने के लिया है, के को हमने गिना है एज कांस्टेंट, तो derivative of constant is always zero. यहाँ पे एग्जांपल के derivative of one equals to zero. ये डी बाई डी एक्स जो लिखा है, ये डी बाई डी एक्स का मतलब क्या है? डेरिवेशन, Differentiation, दोनों सेम है। डी बाई डी एक्स का मतलब ही है differentiation. Okay, next derivative of k x. K x मतलब क्या? के हमने सीखा कांस्टेंट, एक्स क्या है? एक्स मेरा वेरिएबल है, मैंने बोला एक्स और वाई वेरिएबल्स, तो एक्स मेरा वेरिएबल है। तो कांस्टेंट विथ वेरिएबल जब भी आए, जब भी मेरा वेरिएबल और कांस्टेंट साथ में आए तो क्या करना है, ध्यान से सुनो। कांस्टेंट को इज्जत दे के बाजू कर देने का, वेरिएबल को Differentiation का फॉर्मूला लगाने का। क्या करने का? वापस कांस्टेंट को बाजू कर देने का, वेरिएबल में फॉर्मूला लगाने का। तो यहाँ पे के एक्स में के बाजू हो जाएगा और एक्स में Differentiation लगाएंगे। तो ध्यान दो, यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं।
हम्म, हम्म। अब यहाँ पे एग्जाम्पल फोर एक्स वाला लेते हैं, ठीक है, Differentiation ऑफ फोर एक्स जो यहाँ पे दिया है, इस पर्टिकुलर चीज को अगर मेरे को सॉल्व करना है, यहाँ पे कांस्टेंट क्या है, फोर, फोर एक नंबर है, मैं क्या करूंगा, ये फोर को बाहर लिख दूंगा, ठीक है, और ये एक्स में Differentiation लगाऊंगा। मैंने बोला ना कांस्टेंट को इज्जत देके बाहर कर देने का। अब ये एक्स और ये एक्स, ये दो वेरिएबल अगर सेम होना आंसर वन आए, तो ये दो वेरिएबल सेम है, इधर एक्स है इधर भी एक्स है, आंसर आएगा वन। तो फोर इंटू वन अपने को क्या आंसर देगा, फोर। समझा क्या? तो कांस्टेंट इंटू वेरिएबल जब भी आएगा तो आंसर क्या आएगा, कांस्टेंट ही आएगा। तो यहाँ पे सपोज फाइव एक्स होता तो आंसर क्या आता, बिना सॉल्व किए फाइव, टेन एक्स टेन। समझा? तो constant with variable will always give constant. समझा? ये चीज क्लियर है। अब सपोज यहां पे ये डी बाई डी वाई होता डी एक्स की जगह पे, और यहां भी ये वाई होता, तो यहां पे भी वेरिएबल मैच हुआ वाई वाई, तो इसका आंसर भी वन आएगा। तो आपको ये ध्यान देना है कि मेरा नीचे का वेरिएबल और ये बाजू वाला ऊपर वाला वेरिएबल, ये दो वेरिएबल मैच हुए तो आंसर क्या आएगा, वन। क्लियर है? चलिए देखते हैं next, Differentiation of x raise to n. X raise to n का मतलब क्या, x raise to number, simple logic है। एग्जाम्पल को एग्जाम्पल्स थोड़े दूंगा ताकि क्लियर हो जाए चीज। मेरे पास है derivation of x raise to ten, x क्या है variable, raise to number, ten number है, हाँ सर है, है तो फॉर्मूला क्या लगेगा वो समझो। एक्स रेस टू एन का फॉर्मूला यहां से देखते हैं क्या है, n x raise to n minus one, क्या है, n x raise to n minus one. यहां पे एन क्या है, एन है दस, तो लिख दो पहले टेन, ठीक है, एन है ten. X raise to, x raise to, raise to में कितना जाएगा, दस में से एक minus, x raise to n minus one, मेरा एन है दस माइनस वन। फिर एक बार, हाँ फॉर्मूला क्या है, n x raise to n minus one, मेरा एन यानी नंबर, यहां पे नंबर क्या है दस, तो पहले एन लिखना है फॉर्मूला के हिसाब से, फिर एक्स लिखना है, फिर एन माइनस वन करना है यानी कि टेन माइनस वन, तो मेरा फाइनल आंसर क्या निकलता है, ten x raise to n minus one, यानी टेन माइनस वन कितना होता है, नौ। This is the final answer. समझा क्या? यानी कि जब भी वेरिएबल के ऊपर कोई नंबर दिख जाए ना तो अपने को ये लगाना है, सिंपल सी बात है।
देखते हैं नेक्स्ट चीज क्या है। यहाँ पे एक एग्जांपल भी मैंने दिया है एक्स स्क्वायर का, जो आप देख सकते हो, वीडियो पॉज करके ट्राई कर सकते हो। रूट एक्स, रूट एक्स का फॉर्मूला क्या है? One upon two root x. इसमें कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है, याद करना है चीज। रूट एक्स का फॉर्मूला क्या है? One upon two root x. Root x का फॉर्मूला क्या है? One upon two root x. Explanation इसका भी निकलता है, बट अननेसेसरीली कुछ जान के मतलब नहीं, लंबा प्रोसीजर हो जाएगा और कंफ्यूज हो जाओगे। तो याद रखना है, whenever there is root of x, उसका Differentiation क्या हो जाएगा? One upon two root x. Simple है। नेक्स्ट देखते हैं, Differentiation of one upon x. One upon x का Differentiation क्या होगा? तो वन अपॉन एक्स का Differentiation हो जाएगा minus of one upon x square. One upon x का Differentiation क्या होगा? Minus of one upon x square. Next देखते हैं, यहाँ पे मैंने एक एग्जांपल दे दिया है वन अपॉन थ्री एक्स का। तो यहाँ पे ये एक एग्जांपल एक्सप्लेन करता हूँ because it is very important. ये चीज अगर आप अब भी समझ गए ना तो आगे आपको बिल्कुल दिक्कत नहीं आएगी। मेरा क्या था example, one upon three x, okay, इसका Differentiation. अब ध्यान दो, एक्स है ना, एक्स बहुत ही पॉजिटिव है, बहुत पॉजिटिव। उसको बिल्कुल पसंद नहीं है कि भाई एक्स के अलावा कुछ और आ जाए। अब आपको समझेगा मैं क्या बोल रहा हूं। ये फॉर्मूला मेरा क्या था, वन अपॉन एक्स का फॉर्मूला। यहां पे क्या है, थ्री एक्स, अलग है कि नहीं? तीन जुड़ गया ना एक्स के साथ। एक्स को नहीं जमेगा भाई, एक्स पॉजिटिव है, बोलता है ये मेरा ही फॉर्मूला है, थ्री एक्स को नहीं मिल सकता। तो एक्स के अलावा कुछ भी अलग आ जाए ना तो उसको जमता ही नहीं। तो x has decided to give a punishment. तुम मेरा फॉर्मूला यूज करो, बट एक कॉम्पेंसेशन तुमको लगेगा, एक तुमको पनिशमेंट भुगतना पड़ेगा। क्या है वो पनिशमेंट, आइए देखते हैं। D upon d x of one by three x, formula पहले देखते हैं क्या है, minus of one upon x square. तो वो फॉर्मूला पहले लगा दो, बोरो कर सकते हैं, भाड़े पे दे दिया उसने अपने को फॉर्मूला। तो minus of one upon three x square हो गया, इतना भाड़े पे मिल गया अपने को। अब पनिशमेंट इज जो वो नहीं था, यानी एक्स के अलावा क्या है यहाँ पे, थ्री एक्स, तो एक्स के अलावा जो चीज आ रही है उसको डिफरेंशिएट एक बार कर दो, बस एक्स इतना ही मानता है, बोलता है तुम थोड़ा सा मेरा पनिशमेंट ले लो, एक्स के अलावा जो भी चीज लिखा है, जैसा यहाँ पे वन अपॉन एक्स था ना, यहाँ पे क्या है वन अपॉन थ्री एक्स है, तो पूरे थ्री एक्स को फिर से डिफरेंशिएट करो। तो यहाँ बाजू में इसके जस्ट लिख देने का Differentiation ऑफ क्या था वो, three x minus of one upon three x square. Three x को जब हम ब्रेक डाउन करें तो ये किस पर्टिकुलर फॉर्मेट का क्वेश्चन हो गया, के एक्स वाला, ये पर्टिकुलर फॉर्मूला के एक्स, थ्री कांस्टेंट है, एक्स वेरिएबल है, थ्री एक्स। जब भी ऐसा है तो क्या करना है, कांस्टेंट को बाजू, इज्जत देख के भाई बाजू, और x का Differentiation वेरिएबल चेक करने का, इधर x है, हाँ, इधर x है, हाँ, दोनों जगह x है, आंसर क्या आता है वन। थ्री इंटू वन क्या आंसर आएगा, three. Three into minus one minus three, minus three upon three x square. Three और थ्री कट कर सकते हो चाहो तो, बच जाएगा minus one upon x square. समझा क्या? क्लियर है किस तरीके से सॉल्व करना है? अगर कुछ अलग आ जाए इस फॉर्मेट में, अगर आपको दिख रहा है, देखो Formulas नए चेंज नहीं होने वाले, मैं जितने फॉर्मूला सिखाऊंगा वही Formulas है, उसी को अप्लाई करना है छह के छह एक्सरसाइज में, बट टाइप बदल जाएगा। जैसे वन अपॉन एक्स है तो वन अपॉन थ्री एक्स आ गया, तो अपने को क्लिक होना चाहिए कि ये तो किसके जैसा है, ये तो वन अपॉन एक्स के जैसा है, तो उससे हाथ पांव जोड़ो, बोरो कर लो फॉर्मूला, और जो सजा दे रहा है, क्या सजा दे रहा है कि मेरे अलावा जो जगह ले ली है दूसरे ने उसको डिफरेंशिएट करो। तो यहाँ पे x की जगह किसने ली, थ्री एक्स ने, तो थ्री एक्स को वापस डिफरेंशिएट कर लो बस, बाकी उसको कुछ नहीं चाहिए, बाकी सुखी है वो x। X ने बोला वापर जितना मेरा रिसोर्सेस वापरना है, जितना मेरा फॉर्मूला वापरना है, बट एक और बार डिफरेंशिएट कर देना। समझा क्या? अगर x में आता है तो, तो डायरेक्ट यही आंसर आना है, बट ये थ्री एक्स हो गया ना तो इस प्रोसीजर से जाएगा। अगर फिर भी थोड़ा क्लियर नहीं हो रहा है, पीछे जाओ, फिर एक बार मेरा एक्सप्लेनेशन सुनो, स्पॉट ऑन क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, ए रेस टू एक्स। अपन ने एक फॉर्मूला सीखा जो था variable raise to number, x raise to number, है ना। एक्स रेस टू नंबर वाला फॉर्मूला सीखा कि नहीं सीखा? यस और नो? सीखा। अब थोड़ा उल्टा, number raise to variable, simple. कोई भी नंबर रेस टू वेरिएबल अगर मेरे पास आता है तो उसका फॉर्मूला है a raise to x log a. अब ये ए क्या है? ए नंबर है। एग्जाम्पल के साथ समझाऊंगा, ध्यान से यहाँ पे देखिएगा एक बार। अब सपोज नंबर क्या है, सपोज के लिए मैं लेता हूं two, variable x, two raise to x, इसको डिफरेंशिएट करना है तो मेरे को पहले चेक करना है कि भाई ये एक्स रेस टू एन है, यानी एक्स रेस टू नंबर है या नंबर रेस टू एक्स है। तो यहाँ पे मैं देखूंगा नंबर पहले है, ऊपर एक्स है मतलब नंबर रेस टू एक्स है, नंबर रेस टू एक्स है मतलब ए रेस टू एक्स है, और ए रेस टू एक्स का फॉर्मूला क्या है, a raise to x log a. तो यहां पर मैं देखूंगा मेरा ए क्या है, मेरा ए टू है, तो ए रेस टू एक्स रुक गया इधर। फिर क्या है, लॉग ए, तो मैं लिख दूं लॉग ए की जगह पे क्या है, टू। ये होगा मेरा फाइनल आंसर। I hope आपको क्लियर हुआ है किस तरीके से यूज करना है, कंफ्यूज नहीं होना है। मेरा एक्स रेस टू एन यानी एक्स रेस टू नंबर है और नंबर रेस टू एक्स, ये दो अलग फॉर्मूला है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पे मैंने वही वाला एग्जाम्पल लिया जो अभी लिखा हुआ है, ई रेस टू एक्स सबसे सुखी फॉर्मूला है आपका। चैप्टर नंबर फाइव में भी आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है ये फॉर्मूला, बिकॉज यही एक फॉर्मूला होगा जो तुमको बिना याद किए याद। ध्यान दीजिएगा, आज ही बता रहा हूं, चैप्टर नंबर फाइव में फिर रिपीट करूंगा। Integration of e raise to x and differentiation of e raise to x both are same. यानी कि ई रेस टू एक्स का फॉर्मूला क्या होगा? E raise to x. One more time, e raise to x का फॉर्मूला क्या होगा? ई रेस टू एक्स। समझा क्या? ओके, नेक्स्ट देखते हैं। यहां पे वापस से मैं जो पिछले बार बता रहा था वो पनिशमेंट वाला सिनेरियो वो एक्सप्लेन कर देता हूं ताकि जिसको पिछले बार क्लियर नहीं हुआ था वो अब क्लियर कर ले। सपोज मेरे पास है for, for differentiation of e raise to four x, ठीक है, यहाँ पे मैंने सॉल्व किया है बट यहाँ पे वापस सॉल्व करके समझाऊंगा तो आई होप आपको बेटर समझेगा। E raise to four x मेरे पास फॉर्मूला किस चीज का है देख लो फटाफट। ई रेस टू एक्स का है। ई रेस टू एक्स का फॉर्मूला क्या है? E raise to x, same ही है, बट इधर तुमको एक्स दिख रहा है क्या? नहीं, इधर तो फोर एक्स है। एक्स को चलेगा क्या? एक्स क्या बोलते हैं? बोरो करो बट पनिशमेंट दो। बोरो कर लेते उसका formula. E raise to x का फॉर्मूला क्या होता है? ई रेस टू एक्स ही होता है। यहाँ पे फोर एक्स है तो फोर एक्स लिख दूंगा। फिर क्या करना है? ई अपना एक्स क्या बोलता है? एक्स बोलता है मेरी जगह जिसने ले ली उसको फिर से डिफरेंशिएट करो। एक्स की जगह पे यहाँ पे जगह किसने ले ली? फोर एक्स ने ले ली, फोर एक्स को फिर से डिफरेंशिएट कर लो, सिंपल। तो ये हो गया e raise to four x. Four x का डिफरेंशिएशन किस पर्टिकुलर फॉर्मेट में ये बन गया है? के एक्स। कांस्टेंट को इज्जत दो, बाजू करो, फोर को इज्जत देके बाजू। वेरिएबल मैच हो रहा है? हाँ हो रहा है, तो आंसर क्या आता है? वन आता है। फोर इंटू वन फोर हो जाता है, तो फोर को आगे लिख सकता हूं e raise to four x. This is our final answer. I hope आपको समझ में आया। ओके, नेक्स्ट देखते हैं Differentiation ऑफ लॉग एक्स क्या आएगा? One upon x. Differentiation of log x is one upon x. यहाँ पे एग्जाम्पल दे दिया है। ठीक है, ये भी वही, अ, रूल से ही हुआ है, पनिशमेंट से ही हुआ है। करने बैठोगे समझ आएगा। इवन इफ ये एग्जाम्पल्स आपको फिलहाल के लिए नहीं समझ रहे, डोंट वरी, जब अपन सम्स करेंगे तो क्लियर होगा। बट ट्राई करो कि समझ रहा है तो वेल एंड गुड, चीजें और सिंपल हो जाएगी। बाकी मैं तो समझा नहीं वाला।
तो ये होते हैं हमारे आठ फॉर्मूले यहाँ पर खत्म, और फिर कुछ स्पेशल फॉर्मूलेज आते हैं जिसको हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ पहले एक्सरसाइज भी स्टार्ट कर देंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे सब्सक्राइब कर दीजिए, अपने जूनियर से चैनल को सब्सक्राइब कराइए जो क्लास ट्वेल्थ में है, और क्लास ट्वेल्थ वाले ये वीडियो देख ले तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, साथ में पढ़िए। जब भी वीडियो आ रही है प्रीमियर पे लगे रहिए, नोटबुक और मोबाइल के साथ फटाफट से नोट डाउन कीजिए चीजें और अच्छी तरीके से प्रैक्टिस कीजिए, बिकॉज अब की बार नब्बे पार। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर।